क्यासे आप आई हो क्या आप सभी अच्छ हों सुवच आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले ITLP 40 की Top 10 Hidden Features के बारे में आज की इस वीडियो में आपको Top 10 Hidden Features बताने वालों इस डिवाइस के इस वीडियो को एंट देखना है वीडियो को बिल्कुरी स्किप नहीं करना है और चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज से चैनल को सब्सक्राब करके वहल आइकुन को प्रेस कर देना है तो फर्स्ट अपॉल यहां पर स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले यहां पर आपको Settings प कर देना है इससे क्या होता है यहां पर आप थ्री फिंगर से स्क्रीन शॉर्ड ले पाएंगी इस तरीके से बैक चले जाना है बैक जाने के बाद यहां पर आपको Settings पर जाने के बाद यहां पर आपको जाना है मिल जाना है यह special function तो इस पर क्लिक कर देना है क्लिक करने के ब एलाव करने को बाद यहां पर गॉर्ट कर देना है। यहां पर बयक चले जाना है। यहां पर आपका यह Accessibility feature on हो जाता है। तो इससे बहुत सारा काम कर सकते हैं क्यों के लिए आप। यहां पर किया और यहां पर क्लिक कर दिया तो ऐसे स्टेंट ओपन हो जाता है वट आपको यहां पर Google बढ़ा सकते हैं यहां पर रिसेंट अप्लिकेशन ओपन करने तो इस तरीके से कर सकते हैं बाग यहां पर लॉग कर सकते हैं फॉन को स्क्रीन शोड ले सकते हैं यह सारा काम यहां पर आप कर सकते हैं एक्सिजबिल्टी फीचर से ओके नेक्स्ट यहां पर आपको जाना होगा डाइलर में और डाइलर में जाने के बाद रिसेंट पर क्लिक कर देना है सेटिंग पर क्लिक करना है सेटिंग पर क्लिक करने के बाद यहां पर एड़ान सेटिंग पर क्लिक करना है एड़ंस Sheetting पर क्लिक करने को यहां पर आपको बहुत सारी सेटिंग मने जाते हैं, तो यहां पर आप से ओन कर ले ना है सारीW Seetting से जैजरी, जैजरी, तो अब क्या होगा, अगर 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 आप इस Option को on करके रखते हैं तो क्या होता है?, तो आपके पास कोई को अरहिए आपने fingerprint को ट्च कर दिया तो आपके जाब आपकी दीळक में आपकी call रिकॉर्ड कॉंड करना देख तो आपकी past ben कोई बीक को टॉंड को टॉंड करते हैं तो शल दिए और इस MP3 को दॉर आपकी अर्टar को प्सक्रेश कर दिया इसे क्या होता है यहाँ पर अगर आप इसे on करेंगे तो आपके पास कोई भी call आती है तो वो यहाँ पर जैसे आपने call रिसीप की तो आपका phone बावरेट होगा और call कट हुई तब भी आपका phone बावरेट होता है next यहाँ पर आपको जाता है जाना है speed dial पर और यहाँ पर आप कोई भी number set कर लेना है दो number पर ती number पर चार number पर पांच number पर क्या होता है अगर आपने दो number पर अपने घर का number लगा लेते हैं पांच number पर अपने पापा का number ती number पर आप अपने भाई का number तो यहां पर क्या होता अगर आप आप दो नंबर को प्रेस करके राखेंगे से तो वोन उम्बर यहां पर डारेक्ट लख जाता है डाइल हो जाता है दो बार आपको फिलिक नहीं upwards और नहीं अहीं नर्भ ढूंने होता है तो इसी कैसे आप पर आप CP डायल डिस्प्ले इसपर क्लिक करना है तो क्या होता है अगर आप कोई भी application यूज़ कर रहे है तो आपके पास कोई call आ रहे है तो इस तरीके से आती है notification करके ओपर से छोटी सी banner में ओके और अगर आप चाहते हैं से full में तो यहां से click कर देगे तो यहांकी full display में यह call चलती है आप यहां से Settings ओर आहने के बाद यहां पर आपको त्रБक से नीचे चले जाना है यहां पर इंग शिटेम बर ओ्पशन पर क्लिक करना है पर आप मेंés श्यिड्यूल पावर on off and pre-start इस पर कुलिक करना है और यहां पर आपको power on को time मिल जाता है इसे on करना है power off का time मिल जाता है इसी on करना है इस त anál estamos on करने की बाद तो यहां पर आपको time set करना है जैसे कि आपका phone always on will own अ को और आपका phone every day यहां पर रात के 10 बज description आपका phone off हो जाएगा तो 10 p.m. कर देना है तो यहाँ पर आपका phone automatically आपका phone सुबह 7 बजे on हो जागा और रात के 10 बजे off हो जाएगा और आप चांते हैं कि आपका phone एक हपते में एक बार हैं आपका restart हो तो इस तरीके से on कर देंगे और restart का time आप यहाँ पर इस तरीके से set कर पाएगे जैसे कि दिन में 12 बजे या फिर एक बजे दो बजे a.m. प.m. जो भी समय आप लगाना चाहते हैं इस तरीके से कर देंगे और इससे उक्र कर देंगे तो आपका phone restart हो जाता है और यहाँ पर यहाँ आपका phone off off हो जाता है 10 बजे रात के और सुबा 7 बजे automatically आपका phone on हो जाता है next आपको यहाँ से back चले जाना है back जाने के बाद यहाँ पर आपको और और चले जाना है back अब जैसे कि अगर आपको यहाँ पर अपने phone में eye care mode enable करना है जैसे कि सामके से में आपका phone brightness हो है illness हो जाए तो वो आप कैसे करेंगे तो इसके लिए आपको वो भी schedule कर सकते हैं इसके लिए यहाँ पर आपको display and brightness पर जाना है eye care वाले option पर क्लिक कर देना है जैसे on कर देना है यहाँ पर custom schedule पर क्लिक करना है start time start time यहाँ पर आप कर देंगे 7 p.m और end time यहाँ पर आप करेंगे 7 a.m ओके इस तरीके से और यहाँ से यह होगी आपका sunset to rise अगर आप इसे क्लिक कर देंगे तो क्या होगा कि आपका phone जैसे जैसे कि आपका sun set हो जागा तो यह automatically आपका eye care mode on हो जाएगा और जैसे शूरज निकलेगा sunrise होगा तो यहाँ पर इस तरीके से आपका phone eye care mode से dissenable हो जाता है तो यह setting आप अपने हिसाब से यहाँ पर कर सकते हैं ओके तो अभी मैं इसे off कर देता हूँ so guys next यहाँ पर आपको जाना होगा files वाले application में और यहाँ पर आपको थल से नीचे चले जाना है यहाँ पर आपको इन रता save folder तो इस पर आपको click करना है और यहाँ पर आपको अपने एक pattern set कर लेना है तो मैंने already set करके रखका है यहाँ पर आप अपने photos videos को hide कर बाएंगे अब यहाँ पर set करने के बाद आपको क्या करना हुगा ज़्याँ पर आपको इस तरिकर से आपको यहाँ पर files में जाना है हैं अब आपर photos videos जो भी आपको hide करना है तो जैसे कि मैंने photos तो already करके रखें तो यह वीडियो मैंने hide करना है, तो इसके लिए वीडियो उपन की, और यहाँ पर इसे एक इस लट की three dots पे गए, और यहाँ पर move to save folder पर क्लिक कर देना है, यहाँ पर अपना pattern draw कर देना है, यहाँ से यह वीडियो गाए, वो चुके अब यहाँ पर आप save folder में जाएंगे, तो यहाँ पर आपकी वीडियो आ जाती है, तो यहाँ पर एक वीडियो और बाकी photos आ चुकी है, तो इस तरीके से आप यहाँ पर photos वीडियो को भी छुपा पाएंगे, अपनी gallery से, और अगर आप save folder को छुपाना चाहते हैं, तो इसके लिए आपको 3 dots पर क्लिक करना है, यहाँ पर और यहाँ पर hide save folder, तो यहाँ से गाए वो चुका है, अब पता भी निचे लगा कि यहाँ पर आपका save folder था भी, और अगर आपको इसे show करना है, तो यहाँ पर show कर देंगे, अब आप यहाँ से अपने आपके phone में यह छोटी सी screen one hand mode enable नहीं हो, तो क्या करना होगा, आपको यहाँ पर pencil का icon पर क्लिक करना है, यहाँ पर आपको मिल जाता है one hand mode, तो इस तरीकर से plus का icon पर क्लिक कर देंगे, यहाँ आप ऊपर आ जाता है हो, तो इस तरीकर से अब आप यहाँ से easily one hand mode enable कर अपने device में, so guys I hope कि आपको यह वीडियो पसान में आप होगा, तो आज की इस वीडियो में इतना है दोस्तों, मिलते हैं एक next interesting video के साथ,